है वेलकम बैक मैं यूटीब चैनल सूरज के व्लॉक्स दोस्तों आज मैं फिर आपके सामने आ गया हूं एक नया वीडियो लेकर एक नई जगह के साथ तो आज मैं आपको लेकर जा रहा हूं दूर्ग में इसी एक जो मंदिर प्रसिद्ध मंदिर है जिसका नाम है चंडी तो चलिए में जिसका। जो है मांता के दर्शन कराता हूं और वहा है आपको उपरया मंदिर दिखाता हूं अभी मंदिर खूला होगा यह नहीं δेखना पड़ेगा तो क्लिछर चलते हैं तो मैं भिलाी से जा रहा हूंये लगभग भिलाई से जो है 13 किलोमेटर की दूरी पर इसी थे आप नेट में सर्च करेंगे तो आपको जो है एग्जेक्ट एड्रिस मैं आपको नहीं बता सकता लेकिन फिर मैंने जो है नेट में देखा और मैं आपको बता जेता हूं तो सीव पार गया नगर जेडी एस दूर्ग आप सिंपली तो अभी अप्लोड कर रहा हूं तो यह दिखी मंदिर काफी जो है बड़िया मंदिर है दम मतलब अभी जो यहां पर काम चली रहा है पूरता से तियार नहीं हुआ है तो इसलिए माता के दर्शन करते हैं और यहां पर उस टाइम में मास्क कंपल्सरी था अभी यहां पर मा तो अब बढ़ते हैं आगे तो यहां दिवाल में आप देख सकते हैं पूरी जो है यहां पर कारीगरी की गई है है यहां पर मतलब सभी भगवान के जो यहां पर जो है बनाये गये हैं दिवाल पर यहां पर यहां पर इस्ताफीत किया गया था नावी में तो वह रूम Ich में अलग से जैसल और आपको दिवार दिखाता हूए तो इह प्रणी ऐसका प्लाइछ पूरा आपण उप्रति धैस्या यह उत्रा जावाए घैसे शुल्वार में है अभी एज है कनरलर नहीं हुआ है यह जो अभी आपका काम चली रहा है पूरा काम नहीं हुआ है अभी मंदिर का अब बहुती मतलब बढ़े तरीके से बनाया गया भव्य बनाया गया यहां पर ज्योती कलस्पुरी यहां पर बहुती सुंदर लग़ा देख सकते हैं आप यहां बाहर आपको बहुत सारी दुकाने मिल जाएंगी नारियल के बाकी खिलोने के बहुत सारे यहां पर दुकाने हैं बाहर में और काफी बढ़िया जगर लगा मुझे मैं भी यहां पर पहली बार आया है मैंने सिर्फ इसका नाम सुना था इस मंदिर का तो मुझे बहुत अच्छा लगा आने के बाद तो चले हम आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाता हूं बाहर के तरफ चलते हुए तो यह दिखिए ह अब हम चलते हैं वापस बाहर देख सकते हैं यह सब पूरी दुकाने आपर लगी हुए तो यह सब मिरे दोस्त हैं आप जाने के लिए तयार हैं तो चले मैं आप यहां से निकलता हूं तो कमेंट करके जरू बता हैं कि यह वीडिया आपको कैसा लगा जगा आपको कैसा मिलूंगा एक नए वीडियो में एक नए जगह के साथ तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में